अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, मैं आपको tableau सिखा रहा हूँ। और तुसी सीख रहे हो ना, पक्की बात है, ओके that's good. इस लेक्चर के अंदर हम देखेंगे Scatter Plot के अंदर डिफरेंट कलर्स कैसे यूज़ करने हैं, जो पिछले लेक्चर में हमारा मिसिंग पॉइंट था, इस लेक्चर में हम कवर करने वाले हैं और साथ में बबल चार्ट भी देखने वाले हैं। बहुत आसान तरीका है, बहुत अच्छी ट्रिक हाथ लगी और आपको बताने वाला हूँ। स्क्रीन आपके सामने हाजिर है। यहाँ पे अगर आप गौर करें, हमने पिछले लेक्चर के अंदर ये वाला एक प्लॉट बनाया था। अब हम क्या करेंगे, हम एक और नया प्लॉट ऐड करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको पता है कि यहाँ पे क्लिक करने से नया प्लॉट ऐड हो जाएगा। इसको मैं नाम देता हूँ ज़ीरो थ्री। इसको हम, अ, Scatter Plot, बल्कि Dynamic Scatter Plot बोल देते हैं। Dynamic Scatter Plot, Dynamic Scatter Plot मैंने बोला। अब हम क्या करेंगे, ऑब्वियसली एज हम यहाँ पे ले आते हैं और फेयर ले आते हैं यहाँ पे। इन दोनों को हम कह देंगे डायमेंशंस, जैसे हमने पिछले में किया था। यहाँ से हम Scatter Plot को चूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे भी हमारे पास दो दफ़ा फेयर ही आ गया, एज को लेके आना है, डायमेंशंस। तो ये हमारे पास Scatter Plot आ गया। अब इतना आसान काम है ना, आपने जो भी पैरामीटर यहाँ पे चेंज करना है वो उठा के यहाँ पे आप ड्रैग करेंगे। मैंने करना है मेल और फीमेल को, यहाँ पे मैं कलर पे रखता हूँ इन्हें। अब देखें जो कलर्स हैं वो चेंज हो चुके हैं, मेल के सेपरेट हो गए, फीमेल के सेपरेट हो गए हैं। और यही काम आप कलर्स में जाके उनकी ओपेसिटी जो है वो थोड़ी सी कम कर सकते हैं। शेप को आप ये वाला कर दें और यहाँ से आप साइज़ को थोड़ा सा बढ़ा दें, ये साइज़ थोड़े से बढ़ गए, ठीक है। और आपके पास जो कलर्स हैं उनकी ओपेसिटी थोड़ी सी और मैं इंक्रीज़ कर देता हूँ। And this is how you can see कि आपके पास दो किस्म के जो है वो Scatter Plot आपके सामने हाजिर है। दो किस्म से मुराद यह है कि मेल का सेपरेट है, फीमेल का सेपरेट है। और इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप फेयर को ऊपर ले जाएं, एज को नीचे ले आएँ, and this is how it will look like. So this is one of the tips. Second ये है कि आप चाहते हैं कि जितना जिसने किराया ज़्यादा दिया है उसके हिसाब से उसका बबल बन जाए। तो मैं फेयर को उठाऊंगा यहाँ से, मैं थोड़ा सा जूम इन कर लेता हूँ। मैं फेयर को यहाँ से उठाऊंगा, साइज़ के ऊपर मैं ड्रैग कर दूंगा, एंड now boom, आपके पास जिन लोगों ने ज़्यादा किराया दिया है उनका जो बबल साइज़ है वो ज़्यादा है। और अगर मैं एज को यहाँ ले जाऊँ, फेयर को नीचे ले आऊँ, now you can see कि यहाँ पे जिन लोगों ने किराया दिया है वो तकरीबन 500 पाउंड के करीब है या डॉलर के करीब है। And here you will see the less किराया। आप क्या कर सकते हैं, एज को अगर ड्रैग करें आप तो यहाँ पे आपको पता चल जाएगा कि जिनकी एज ज़्यादा है वो उनका बबल बड़े वाला बन रहा है। और आप साइज़ को थोड़ा सा बड़ा भी कर सकते हैं डायमेंशन के अंदर, यानी कि मिनिमम छोटे का छोटा ही रहेगा, जो बड़े वाला है वो ज़्यादा थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। कलर्स को हम थोड़ा सा और भी इस तरीके से लाइटन कर देते हैं। So this is how you can actually create a dynamic scatter plot. और इस तरह का Scatter Plot जो है वो आपको अच्छे तरीके से हेल्प आउट भी करता है। अब ये दो कॉलम्स तो हमने रख दिए, ठीक है। फिर आप चाहते हैं कि जो शेप्स हैं वो भी चेंज हों, तो हमारे पास एक हो गया कलर का पैरामीटर which is sex, और हमारे पास जो एज का सम है, बल्कि इसको मैं डायमेंशन करता हूँ। हमारे पास एज एंड फेयर है और जो हमारे पास यहाँ पे सर्वाइव्ड का कॉलम है इसको हम उठा के शेप के अंदर ले जाते हैं। तो यहाँ पे दो शेप्स बन गई हैं। दो शेप कौन-कौन सी बनी है मैं आपको दिखाता हूँ। और ये हमारे पास एक शेप है, ठीक है, मेल की, और ये हमारे पास शेप है फीमेल की। तो आप देख सकते हैं कि नहीं, सॉरी, ये शेप है हमारे पास जो है वो सर्वाइव्ड की, ये वाली है जो, जो सर्वाइव नहीं की है। And this is how you can actually, this is an attribute, आप डिफरेंट शेप्स को असाइन कर सकते हैं, ठीक है। एंड लेट्स सी कि अगर हम इन शेप्स को भी खुद से मैनेज कर सकें या नहीं। मैं इसको डबल क्लिक करता हूँ, नॉट दिस वन, यहाँ से करते हैं डायमेंशन, इसको मैं कर देता हूँ सर्वाइव्ड को, एंड शेप के अंदर जाके ज़ीरो की शेप जो हम कर देते हैं फिल्ड शेप ये वाली, और जो वन की है वो ये वाली। तो मैं इसको ओके करता हूँ। नाउ यू कैन सी कि आपके पास दो किस्म की शेप्स आ गई हैं, ठीक है। और अगर आप कलर के पैरामीटर को यहाँ से रिमूव करना चाहते हैं, you can actually do like this. तो आपके पास इस तरीके से शेप्स आ गई हैं। कलर आप कोई भी एक ही रख दें या ये ब्लैक वाला रख दें, साइज़ जो है वो आप छोटा और कर दें, तो आपका ये प्रोफेशनल किस्म का एक प्लॉट बन जाएगा कि कहाँ पे मेल हैं कहाँ पे फीमेल्स हैं। So this is how you can work on Tableau, ठीक है। एंड आप प्लॉट को अच्छे तरीके से देख भी सकते हैं, जूम इन भी कर सकते हैं, सेलेक्ट भी कर सकते हैं, and you can actually work little bit better than normal Excel plots. यहाँ तक क्लियर हो गया जो आपको। तो ये एक किस्म का scatter plots है जो आपको हेल्प आउट करता है। अब इस तरह के Dynamic Scatter Plots और अदर प्लॉट्स एडवांस लेवल पे मैं आपको और भी बताने वाला हूँ। ऑब्वियसली हम ऑटोमेटिकली इंटरमीडिएट लेवल तक पहुँच गए tableau के अंदर। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल, आपको tableau सिखा रहा हूँ। सीख रहे हो ना? सीख रहे हो तो अच्छी बात है। See you in the next one. Like, share and subscribe this video and the course, and also share this with other ones. Take care. See you in the next one.